आजकल आप लोग देख रहे होंगे कि राजस्थान राज्य में lal diary काफ़ी चर्चा में बनी हुई है और काफ़ी विवाद भी उठ रहा है। आप देखेंगे हमारे प्रधानमंत्री साहब राजस्थान गए हुए थे तो उन्होंने भी lal diary का जिक्र किया है और इसी साल राजस्थान में आपके विधानसभा चुनाव है। तो lal diary की पूरी कहानी क्या है, इसके पीछे की कहानी क्या है? और एक मंत्री थे जिनका नाम था rajendra gudha, इन्हें ashok gehlot साहब ने बर्खास्त कर दिया था, मंत्री पद से हटा दिया था। उसके बाद ही यही lal diary को लेकर आए हैं। तो इनके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे। एक बार पहले आप लोग कुछ और पिक्चर देख लीजिए। भ्रष्टाचार किट लाल किताब, ये आप देखिए प्रधानमंत्री साहब भी यहाँ गए हुए थे। और राजस्थान की बात करें तो आप देखिए क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य है राजस्थान आपका। देखिए जयपुर इसकी राजधानी है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लगती है। राज्यों में गुजरात हो गया, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश से लगती है। यहाँ के मुख्यमंत्री है ashok gehlot, कांग्रेस की सरकार है। और आप देखेंगे राज्यपाल है यहाँ के, कौन है राज्यपाल? कलराज मिश्रा है। विधानसभा में 200 सीटें हैं, राज्यसभा में 10 सीटें हैं, लोकसभा में 25 सीटें हैं। 3,42,239 वर्ग किलोमीटर में आपका फैला हुआ है क्या? राजस्थान। तो lal diary की शुरुआत होती है कहां से? 2020 से, जब आप देखते हैं कि सचिन पायलट एक तरह से बगावत पर उतर आए थे और उस दौरान जो आरटीडीसी के चेयरमैन थे और मुख्यमंत्री के बड़े करीबी थे, इनका नाम था धर्मेंद्र राठौड़। उनके घर पर जांच एजेंसियों ईडी और इनकम टैक्स ने छापा मारा था। ईडी यानी कि किसकी बात हो रही? इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट की बात हो रही, प्रवर्तन निदेशालय की। और ये कहानी मैं गुड़ा के हवाले से सुना रहा हूं, जो आप देखते हैं कि जो गुड़ा साहब जो मंत्री बर्खास्त हो चुके हैं, उन्होंने जो कहा है उसके हिसाब से बता रहे हैं। फिर बीजेपी क्या कह रही है इस पर, कांग्रेस क्या कह रही है उस पर भी बात कर लेंगे। कुछ सवाल भी आप देख रहे हैं उठ रहे हैं, उस पर भी देख लेंगे। तो उन्होंने कहा है कि तब मुख्यमंत्री का फोन आया और उन्होंने कहा कि lal diary है धर्मेंद्र राठौड़ के यहाँ, जैसे तैसे चाहिए। और तो धीरज गुर्जर जो कांग्रेस के सचिव हैं, जिनका नाम rajendra gudha ने उनका नाम नहीं लिया और उनके साथ जाली तोड़ गए, तोड़कर गए और जांच एजेंसियों के बीच से lal diary छीनकर ले आए। कौन कह रहे हैं? ये rajendra gudha कह रहे हैं, जो आप देखते हैं कि मंत्री पद से हट चुके हैं।
और बाहर निकलकर गहलोत ने कहा कि मैं लाल डायरी लेकर आया हूं। गहलोत से इन्होंने कहा, गहलोत ने कहा कि निकल, गहलोत ने कहा कि इसको जला दो, तो मैंने कहा कि जला देता हूं। और उसका जिक्र राजेंद्र गुढ़ा ने बीच-बीच में किया था, तब किसी ने गंभीरता से नहीं लिया था। और अब चूंकि इनके, इनसे मंत्री पद छीन लिया गया और मंत्रिमंडल से बर्खास्त कर दिया गया, तो अचानक उनको लाल डायरी याद आती है और विधानसभा में आते और स्पीकर के सामने ये एक किताब लाल लहराते हैं और स्पीकर साहब इनको प्रोटोकॉल की याद दिलाते हैं और चैम्बर में बुलाते हैं। और सदन के अंदर कोई भी चीज पेश करेंगे तो आपको ऑथेंटिक, ऑथेंटिकेट करना पड़ेगा। ये जो चीज है कुछ है, सच है, इसकी जिम्मेदारी मैं लेता हूं। उसके बिना वो सदन की प्रॉपर्टी का हिस्सा नहीं हो सकती है। सदन में पढ़कर सुना नहीं सकते हैं, लेकिन ये पढ़ने की जिद ठान बैठते हैं। कौन? राजेंद्र गुढ़ा। और उसके बाद कुछ और विधायक आते हैं और वो किस्सा आपको बता, आपको बता रहे हैं, रोकने की कोशिश होती है और आधी डायरी फाड़ दी जाती है और बाहर निकल कर कहते हैं कि मेरी आधी डायरी फट गई है। ये राजेंद्र गुढ़ा सुना रहे हैं पूरी कहानी। थोड़ी देर बाद फिर कहते हैं कि मेरे पास डायरी की फोटो स्टेट कॉपी है। और पत्रकार पूछते हैं कि आप सदन के अंदर तो डायरी पढ़ना चाहते थे, चलो नहीं पढ़ पाए, लेकिन हमें पढ़कर सुना दीजिए, हमें बता दीजिए। तो वहां वो गोल मोल से जवाब देते हैं और फिर कहते हैं कि 500 करोड़ के घोटाले का जिक्र है, राज्यसभा चुनाव में खरीद फरोख्त कैसे हुई और उससे स-, पहले सचिन पायलट जब बगावत पर उतरे थे तो अशोक गहलोत ने अपनी सरकार बचाने के लिए कैसे विधायकों के साथ सौदेबाजी की और अपने बेटे वैभव गहलोत को राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन का अध्यक्ष बनाने के लिए कैसे सौदेबाजी की, उन तमाम चीजों का जिक्र है इसमें लाल डायरी में। ये कौन कह रहा है? राजेंद्र गुढ़ा आरोप लगा रहे हैं। अब आप देखिए, बहुत सारे सवाल आपके मन में भी आ रहे होंगे और कुछ चीजें समझ में भी नहीं आ रही होंगी। जैसे राजेंद्र गुढ़ा को अगर देखें, हर बार वो बहुजन समाज पार्टी से चुनाव लड़ते हैं, यानी कि मायावती की पार्टी से, फिर कांग्रेस में शामिल होकर मंत्री भी बन जाते हैं। अब कोई पुरानी कांग्रेसी नेता होता तो समझ भी, भी आता। बीएसपी से आने वाले गुढ़ा के पास सीएम गहलोत के राज कैसे आ गए? दूसरी बात है कि जब वो कह रहे हैं कि गहलोत के विश्वासपात्र धर्मेंद्र राठौड़ के घर रेड चल रही थी, तो गहलोत के निर्देश पर ही वो राठौड़ के घर से लाल डायरी निकालकर लाए। तब सवाल ये भी उठता है कि सीएम गहलोत ने गुढ़ा के पास ही क्यों रहने दी वो फाइल, अपने पास क्यों नहीं ले ली? ये भी सवाल उठ रहा है। और आप जो सवाल उठा रहे हैं इसमें दो चार सवाल मैं भी जोड़ देता हूं। अभी धीरज गुर्जर ने भीलवाड़ा में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने साफ तौर पर खंडन किया कि मैं डाय-, लाल डायरी के बारे में नहीं जानता हूं।
और फिर आप देखिए राजेंद्र गुढ़ा के पास के साथ मैं नहीं गया था और मुझे नहीं मालूम कि मेरा नाम क्यों ले रहे हैं वो। दूसरी चीज, जब जांच एजेंसियां जांच कर रही होती हैं तब दरवाजे लॉक कर दिए जाते हैं और अंदर किसी को आने जाने नहीं दिया जाता है। ना हो कोई बाहर से अंदर जा सकता है, ना ही अंदर से कोई बाहर जा सकता है। मोबाइल आप देखते हैं कि सब कुछ बंद करवा दिया जाता है। ऐसे में वो लाल डायरी छीन कर ले गए और जांच एजेंसियां ले जाने दिया, ये कैसे हो सकता है? ये भी सवाल उठ रहा है। जांच एजेंसियों ने मुकदमा दर्ज क्यों नहीं कराया? और अगर वो जांच एजेंसियों से छीन कर ले गए तो इसका मतलब है भ्रष्टाचार का कथित रूप से साथ दे रहे थे राजेंद्र गुढ़ा। सबूत मिटाने की कोशिश कर रहे थे तो सबूत मिटाने की कोशिश में उन पर आरोप लगना चाहिए। और पहली बात कि सीएमओ के घर में एक लाल डायरी रखने की जगह नहीं है। और मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जैसे चतुर खिलाड़ी अपने सारे राज एक डायरी में दर्ज करके रखें, रखेंगे। आजकल कौन दर्ज करके रखता है और अपने किसी शख्स को सौंप देता है, क्योंकि आप देखते हैं कि जादूगर हैं अशोक गहलोत, तो ये भी कहा जा रहा है। अब आप देखिए भाजपा और कांग्रेस क्या कह रही है, ये आप देख लीजिए। भाजपा क्या कह रही है, केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने कांग्रेस पर निशाना साधा। उन्होंने कहा है कि मैं राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत से पूछना चाहता हूं कि यह लाल डायरी क्या है, इसे लेकर सरकार में बेचैनी क्यों है। और प्रधानमंत्री साहब ने कहा है कि इस लाल डायरी के खुलने से कई भ्रष्टाचार सामने आएंगे। कांग्रेस क्या पलटवार कर रही है? मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा। उन्होंने कहा है कि पीएम को लाल डायरी की बजाय लाल टमाटर और लाल सिलेंडर पर बात करनी चाहिए। लाल डायरी जैसा कुछ भी नहीं है, आने वाले समय में उनको लाल डायरी दिखा दी जाएगी। अब आप लोगों के मन में एक और सवाल है कि राजेंद्र गुढ़ा सिंह कौन है? तो राजेंद्र राजनीति में राजेंद्र गुढ़ा पहली की पहली शुरुआत 2008 में हुई थी और बसपा यानी कि बीएसपी के टिकट पर गुढ़ा ने 2008 में कांग्रेस के विजेंद्र सिंह और भाजपा के मदन लाल सैनी के खिलाफ चुनाव लड़ा था। इसमें उन्होंने करीब 8000 वोटों से जीत हासिल की थी, चुनाव जीता था। 2008 में बसपा से चुनाव जीतने के बाद गुढ़ा ने बसपा छोड़कर कांग्रेस का दामन थाम लिया था। इसके बाद 2013 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने गुढ़ा को उनकी सीट उदयपुर बाटी से चुनाव मैदान में उतार दिया, लेकिन उस वक्त वो चुनाव हार गए थे। इस कारण 2018 में कांग्रेस ने उनका टिकट काट दिया था, जिसके बाद फिर गुढ़ा ने बसपा का दामन थाम लिया मायावती का, और बसपा ने इस बार गुढ़ा को उदयपुर बाटी सीट से टिकट दिया। इस बार इस, इनका मुकाबला भाजपा के उम्मीदवार शुभकरण चौधरी और कांग्रेस के भगवान राम सैनी से था और इस त्रिकोणीय चुनाव में गुढ़ा ने फिर से जीत हासिल की। यानी कि मायावती का दिल बड़ा करिए कि वो बार बार इन्हें ले लेती हैं। चुनाव जीतने के बाद मंत्री पद के लिए गुढ़ा फिर से बसपा छोड़ कांग्रेस में शामिल हो जाते हैं और गहलोत सरकार ने राज्य मंत्री भी बना दिया, लेकिन गहलोत पायलट विवाद में उन्होंने जमकर पायलट गुट का साथ दिया और जिसके कारण वो गहलोत के विरोधी बनते चले गए। तो ये पूरी कहानी है लाल डायरी की।
अब ये हकीकत क्या है ये तो अशोक गहलोत जानते होंगे, राजेंद्र गुढ़ा जानते होंगे, या जिसके पास ये डायरी होगी वो जानता होगा। लेकिन ये सवाल बनते हैं और हम लोगों ने उस पर बात की हुई है। बाकी आप देखते हैं कि राजनीति का टाइम है, चुनाव का टाइम है, तो इस तरह के आरोप प्रत्यारोप लगेंगे और खूब राजनीति होगी, क्योंकि हमारे देश की राजनीति भी इसी तरह के मुद्दों पर होती है, आप सभी भी जानते हैं।